हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। गाइस देखिए, ये जो क्वेश्चन है unit digit ikai ank के, बार बार Railway पूछ रहा है और अलग अलग तरीकों से पूछता रहता है Railway, और लंबे समय से इसको पूछते ही रहा है। जैसे कि अभी सत्रह उसको पेपर ही हुआ होगा हाल फिलहाल में, उसमें भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ गया unit digit का। अब कैसे भी तरीकों से वो पूछने लग जाता है, ऐसे ऐसे, और हर तरीके से पूछ रहा है। पर मुद्दा क्या है, देखिए वो तो अपना एक काम करा, वो तो पूछेगा, पर हमारा काम क्या है कि मैं आपको कोई एक ऐसी बेहतरीन ट्रिक दे दूं कि कैसा भी क्वेश्चन आपके आंखों के सामने आ जाए, आप उसे दो से तीन सेकंड में कर पाओ। यही तो हमारा काम है कि हम आपको कुछ ऐसा दे पाएँ और पक्का पक्का आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसे आप एग्जाम में जाओगे तो हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। अब अगर ये क्वेश्चन आ गया तो कैसे एक सेकंड में करोगे, यही चीज़ आज सीखने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले गाइस, इस मंगलवार रात नौ बजे इंडिया के सबसे फेमस टीचर आ रहे हैं, तो मिलना ना भूले। साथ ही साथ हमारी TOPTAK ऐप पर Maths ka Baap live batch start हो चुका है, तो जाके जुड़िए। तो तो सीखने से पहले आपको सबसे पहले तो ये सिखाना पड़ेगा unit digit होता क्या है। unit digit बहुत सारे बच्चों को वैसे पता होगा, जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता दूं, नॉर्मल सी बात है। देखिए जैसे मैं कहीं पर दो नंबर आपस में मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है, unit digit, अभी जो भी क्वेश्चन होगा unit digit का होगा, मैं बार बार नहीं लिखाऊंगा। unit digit हम ikai ank कहते हैं इसे हिंदी में, ikai ank के क्वेश्चन है। इससे ही पहले एक छोटी सी बात और, मैंने यहाँ पे कोई नंबर लिखा nine seven three two four nine, मैंने कहा इस पूरे नंबर का unit digit यानी ikai ank बताइए। शुरुआत में धीमे धीमे, फिर तो आप हर क्वेश्चन को एक एक सेकंड में करते जाओगे। तो आप क्या कहोगे कि गुरुजी ये जो पूरा नंबर लिखा है इसका आखिरी डिजिट जो है, इसी आखिरी डिजिट, लास्ट डिजिट को, लास्ट अंक को हम unit digit ikai ank कहते हैं, इसी को हम unit digit ikai ank कहते हैं। तो मेरी बात मेन चीज ये है कि क्वेश्चन पूछा पर आपको पता ही नहीं है निकालना क्या है, तो निकालोगे कैसे? अब आप पता लग, लगा चुके हो कि जो भी चीज है, जैसे कोई नंबर लिखा है तो उसके आखिरी वाले डिजिट की पूछ रहा है, यानी कहने का मतलब है अगर मैं ये दो नंबरों की मल्टीप्लाई और आपसे पूछूं इसका unit digit, अगर मैं पूछता इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या होगा, तो आप कहते हैं ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स का सिक्स हासिल नाइन, बारह कम बारह और नौ मेरे भाई कितना हो गया इक्कीस, तो आप कहते हैं सर ये हो जाए दो सौ सोलह, नॉर्मल सी बात। परंतु मैंने ये तो नहीं पूछा इन दोनों का मल्टीप्लाई क्या है, मैंने पूछा आपसे unit digit ikai ank. कहने का मतलब है सिर्फ मुझे लास्ट डिजिट से मतलब है, यानी कि यहाँ जो आखिरी डिजिट छः है यही मेरा आंसर होगा, सिर्फ इससे पूछा गया है। अब शायद ऐसा हो सकता था किसी बच्चे की कैलकुलेशन खराब होती और वो इन दोनों को मल्टीप्लाई करता और इसे दो सौ छह लिख देता, ठीक है। परंतु देखिए कैलकुलेशन मल्टीप्लाई करके खराब हो सकती है ना, यहाँ पे दो सौ छह की जगह कोई बच्चा बिल्कुल ही कमजोर कैलकुलेशन दो सौ दो कर दे। इतनी बड़ी कैलकुलेशन हमें करने की जरूरत है नहीं, क्योंकि हमें सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, आखिरी डिजिट ही चाहिए। तो जैसा कि ये नंबर आया था दो सौ सोलह, इसका आखिरी डिजिट चाहिए था, नहीं हमें सिर्फ छः चाहिए था। जैसे अगर मैं इन दोनों को जोड़ूं तो अठारह और पंद्रह को जोड़ूंगा तो क्या मिलेगा, आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक, एक दो तीन, तो मुझे मिला थर्टी थ्री। तो मुझे थर्टी थ्री से नहीं, इसके लास्ट डिजिट थ्री से मतलब है, तो इस क्वेश्चन का ikai ank तीन हो गया, यानी अगर इन दोनों के टोटल से जो भी वैल्यू बनेगी उसका ikai ank तीन।
अब अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, इन दोनों को घटाता हूँ तो थर्टी एट में से बारह घटाया तो आठ में से दो गया छः, तीन में से गया दो, इन दोनों का अंतर छब्बीस है। पर क्वेश्चन इन दोनों का अंतर नहीं पूछ रहा आपसे, unit digit. मैंने पहले बोल दिया पूरी क्लास unit digit के नहीं भी लिखा तो unit digit का क्वेश्चन है। अगर उसने ikai ank पूछा तो हमारा आंसर अभी छब्बीस ना बनकर सिर्फ छः बनेगा। क्या बनेगा? छः। यानी कि हमें सिर्फ लास्ट डिजिट ढूंढना है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं, देखिए बहुत प्यारी सी, अगर आपको लास्ट डिजिट ढूंढना है तो दोनों का पूरा मल्टीप्लाई करने की जगह आखिरी वाले, देखो लास्ट ढूंढना है तो लास्ट का आपस में मल्टीप्लाई, तो एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन में से भी सिर्फ लास्ट डिजिट छः हमारा आंसर। इन दोनों को जोड़ने की जाए आठ और पाँच तेरह, तेरह में पीछे क्या आ रहा है तीन, तीन हमारा आंसर unit digit. इन दोनों को घटाने जाए आठ में से दो गया छः, छः हमारा आंसर, सीधा आपका आंसर आ जाएगा। आपको सिर्फ ikai ank से मतलब है। अब आपके सामने कितना ही बड़ा क्वेश्चन क्यों ना आ जाए, मैं कह दूं ninety nine multiply eighty eight multiply seventy nine multiply one one nine nine multiply seven nine nine. अब मैं पूछूं इस सभी का आपस में मल्टीप्लाई कीजिए और ikai ank बताइए। अब दो तरह के बच्चे होंगे, कुछ बच्चे क्या करेंगे मेरे भाई, नाइन एट जा सेवेंटी टू। अब आप कहोगे सर हम आप जैसा कि मैंने बताया आपको कि भाई पूरे पूरे नंबर की जगह सिर्फ लास्ट डिजिट का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई तो सेवेंटी टू बन गया, क्या आप सेवेंटी टू की नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे? नहीं, सेवेंटी टू, टू से मतलब है जो लास्ट डिजिट है, टू नाइन जा एटीन से मतलब नहीं है, सिर्फ एट से जो लास्ट में आएगा एट, एट नाइन जा सेवेंटी टू में टू आएगा ना लास्ट में, तो टू से मतलब है, टू नाइन जा एटीन में एट जो लास्ट में आएगा उससे मतलब, और यही हमारा ikai ank unit digit हो जाएगा। आपको गुरुजी मजा आ गए तो, तो अब तो आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो, कर सकते हो नहीं कर सकते। अब कोई प्लस आ जाए माइनस, अब मैं कह दूँ seven nine six three plus eight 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 two plus nine four four, इन सभी को जोड़िए और ikai ank क्या होगा, यानी कि जो भी टोटल आएगा उसका लास्ट डिजिट। तो आप छूटते ही क्या करोगे कि गुरुजी देखिए तीन और दो पाँच और चार नौ, आखिरी डिजिट नौ होगा। यहाँ तक तो चीजें चल जाती हैं बशर्ते, अच्छा एक छोटी सी चीज और बताए तो आपको मजा आ जाएगा। अगर गलती से भी, गलती से भी जैसे मैंने कुछ नंबर लिख दिया, ऐसे seven nine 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 multiply eight nine seven multiply seven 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 multiply one nine zero multiply eight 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 multiply seven, कुछ भी लिख रहा हो आप लंबी सी सीरीज, अगर कभी भी किसी भी नंबर के साथ, जैसे आठ के साथ दस की मल्टीप्लाई एक ऐसे नंबर की मल्टीप्लाई है जिसके आखिरी डिजिट जीरो है, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई एक ऐसा नंबर बनाएगा जिसके लास्ट में जीरो होगा ही होगा। सिर्फ इतना सा मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। जैसे आपके साथ मैंने मल्टीप्लाई कर दिया nine multiply seven multiply eight multiply ten multiply four multiply seven multiply eight multiply nine, तो आपका देखिए होता क्या है, जीरो क्या करेगा, zero multiply eight zero, zero multiply seven zero, zero multiply nine zero, zero multiply four zero, zero multiply seven zero, zero multiply eight zero, zero multiply nine zero, यानी इन द एंड आंसर जो भी होगा उसके आखिरी में एक जीरो जरूर होगा, यानी लास्ट डिजिट यानी unit digit इकाई अंक जीरो हो जाएगी। कहने का मतलब इतना सा है कि अगर आप बहुत सारे नंबरों को मल्टीप्लाई कर रहे हो और उन सभी के आखिरी में अगर जीरो है, मतलब आखिरी में कह रहा हूँ उन सभी में से किसी एक नंबर का लास्ट डिजिट, आखिरी डिजिट जीरो है, तो इन सभी के मल्टीप्लाई के बाद लास्ट डिजिट जीरो होगा ही होगा। जैसे अगर मैं कोई क्वेश्चन दे दूँ, one nine zero multiply seven nine three multiply nine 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 multiply eight nine four nine, अब आपको इन सभी को कुछ भी देखने की जरूरत नहीं। अगर यहाँ एक नंबर में जीरो है तो इन सभी के मल्टीप्लाई में लास्ट डिजिट जीरो ही निकल कर आएगा। करके देख सकते हो, zero into three zero, zero into nine zero, zero into nine zero, यानी लास्ट डिजिट जीरो ही आना तय है। अब आपके सामने गलती से ऐसे क्वेश्चन आ गया, seven multiply eight multiply five multiply two multiply four multiply nine. अब यहाँ तो कोई दस नहीं है, पर अगर आप देखोगे तो ये दो नंबर मिलकर क्या बना रहे हैं, पाँच दूनी दस। ये दो नंबर मिलकर क्या बना रहे हैं, एक ऐसा नंबर जिसका लास्ट डिजिट जीरो है, और ये जीरो सबको भस्म करके एंड डिजिट जीरो, सिर्फ लास्ट। देखिए आप करके देख सकते हो, अगर आप मैं करूँ टू थ्री इंटू टेन तो टू थ्री या सिक्स और सिक्स मल्टीप्लाई टेन सिक्सटी, तो बना कुछ भी हो पर आखिरी में जीरो लिखते हैं लिखते हैं हम, वही केस है। तो अगर ऐसा कोई नंबर दिख जाए जो अपने आखिरी में जीरो लेके बैठा हो, या कोई दो नंबर मिलकर एक ऐसा नंबर बना देते हैं जिसके आखिरी में जीरो आ जाए, तो उस पूरी सीरीज को कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। इन द एंड आखिरी डिजिट, लास्ट डिजिट जीरो ही बनेगा। ठीक है, ये बेसिक सी चीज़ आपके दिमाग में बैठ चुकी होगी। अब आपके सामने मैं कुछ क्वेश्चंस ऐसे ऐसे रखता हूँ, जैसे देखिए कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं अक्सर। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन को करोगे, पूछा गया इसका इकाई अंक बताइए, तो देखिए एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी यानी कि लास्ट डिजिट इसका जीरो। अब ये जीरो इन सभी के साथ कितनी मल्टीप्लाई करते रहो, in the end last digit zero आएगा, तो आंसर आ गया आपका unit digit जीरो होगा। ठीक है, आप यहाँ पे देखिए तो टू इंटू फाइव टेन, अब आगे मेरे भाई जीरो इंटू छः कर लो या फिर ऐसे करते रहो, लास्ट डिजिट जीरो ही आएगा। ठीक है, इस तरह से हर बार जीरो बनता जाएगा। पर अब ये जो क्वेश्चंस आए हैं इन क्वेश्चनों को हम कैसे कर सकते हैं ये एक बार देख लेते हैं। बहुत बेसिक सी चीज़ है, आपको मजा आएगा सीखने में। ठीक है, ये बहुत मज़ेदार चीज़ है, आ जाइए। अब आप ये तो सीख गए कि भाई unit digit कैसे निकाला जा सकता है। अब हम ये क्वेश्चनों पर आए थे कि इन क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। अच्छा, इससे पहले आप मुझे ये बताइए, चलो और तो सारी चीज़ कराई दी हैं, इस पर आ जाइए। अगर मैं पूछूं कि इससे पहले मैं आपसे ये वाला पूछ लेता हूं, ये वाला कि इन सभी का मल्टीप्लाई करके unit digit क्या होगा, इकाई अंक क्या होगा, तो आपको गुरुजी ये तो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी क्योंकि यहाँ तो फैक्टोरियल दिख रहा है आपको, ये तो दिक्कत बन जाएगी। तो देखिए आप विद इन सेकंड इस क्वेश्चन को कर सकते हो।
आप एक बात ध्यान रखिए, अगर मैं कहूँ फोर फैक्टोरियल का मतलब ही क्या है, जैसे कि मैंने कहा फोर फैक्टोरियल, तो इसका मतलब होता है कि चार को मल्टीप्लाई करते रहें कब तक, जब तक एक ना हो जाए। मतलब चार को घटते हुए क्रम में लिखें, चार तीन दो एक, और घटते हुए क्रम में लिखते हुए कब तक लिखें, जब तक एक ना आ जाए। इसी तरह से पाँच फैक्टोरियल, पाँच को कब तक लिखें, जब तक लिखें जब तक एक ना आ जाए। अब मुद्दा क्या है, मैंने चार फैक्टोरियल भी लिखा, चार तीन दो एक, मैंने थ्री फैक्टोरियल भी लिखा, तीन दो एक। इससे पहले एक छोटी सी चीज़ और आपको समझा दूं जिससे आप और क्लियर हो जाओगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। चलो यहीं पे समझा देता हूँ। अगर मैं कुछ नंबर ऐसे जोड़ रहा हूँ, nine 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 zero multiply कर रहा हूँ, चलो seven seven eight zero multiply four three nine zero, इन सभी का मल्टीप्लाई करने के बाद एंड डिजिट क्या होगा, तो आप देखिए सभी के एंड में अगर zero into zero into zero end digit zero ही होगा, ये बात नॉर्मल है, ठीक है। अब यहाँ आ जाओ, मैंने कहा थ्री फैक्टोरियल क्या होगा, three into two into one यानी six, four factorial four three twelve, two जा twenty four into one twenty four. Five factorial क्या हुआ, तो आप कहोगे सर फाइव फोर जा ट्वेंटी, थ्री जा सिक्सटी मल्टीप्लाई टू एक सौ बीस। अब ये एक सौ बीस जो आया है उसके आखिरी में एक जीरो दिख रहा है आपको, ये जीरो किस वजह से बना, क्योंकि पाँच और दो, पाँच दूनी दस, इन दोनों से मिलकर, या फिर पाँच और दो को भी छोड़िए, फाइव फोर जा ट्वेंटी, इसका zero into three zero, zero into two zero, zero into one zero, यानी एंड में जीरो तो आना ही था। तो फाइव फैक्टोरियल का जो वैल्यू है उसका लास्ट डिजिट क्या है, जीरो। अब आपको ये पता चल गया जीरो बनने के लिए क्या चाहिए, एक पाँच चाहिए और उस पाँच को एक इवन नंबर चाहिए। किसी भी कैलकुलेशन में पाँच है और एक इवन नंबर है यानी सम संख्या है, तो वो दोनों मिलकर एक जीरो बनाएंगे और फिर पूरी सीरीज में टोटल चाहे कुछ भी आए, मल्टीप्लाई करके कुछ भी आए, पर एंड में एक जीरो बन जाएगा। अब एक छोटी सी बात होता है, छः फैक्टोरियल की अगर बात करूं, छः पाँच चार घटते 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 एक तक आएगा, वैल्यू चाहे कुछ भी हो, पर पाँच चौक बीस या फिर आप देखिए सिक्स फाइव थर्टी, ये जीरो आगे सभी को जीरो बनाते बनाते एंड में जो भी आंसर आएगा लास्ट जीरो होगा। छः फैक्टोरियल के बाद सेवन फैक्टोरियल में भी सात छः आगे जाके कहीं ना कहीं छः पाँच आगे आ ही जाएगा। आठ फैक्टोरियल में भी घटते हुए क्रम में लिखेंगे आठ सात फिर छः पाँच। तो कितने भी बड़े फैक्टोरियल की अगर मैं बात करूं, इन सभी को जब भी आप मल्टीप्लाई करोगे उनकी लास्ट डिजिट जीरो होती है। इन सभी को जब भी आप मल्टीप्लाई करोगे उनकी लास्ट डिजिट जीरो होती है। सिर्फ मैं ये समझाना चाह रहा हूँ, चाहे कोई भी फैक्टोरियल हो, कितना बड़ा एट एट नाइन फैक्टोरियल, अब आप जब इनको लिखोगे इससे एक कम, इससे एक कम, इससे एक कम करते करते एक तक पहुंचोगे, तो एक तक पहुंचते पहुंचते कितने ही पाँच और कितने ही चार, आ जाएंगे। भाई पंद्रह में भी होता है, चौबीस में भी चार होता है, और कितनी बार दो पाँच एक पाँच और उसके साथ कोई इवन नंबर मिलकर जीरो बनाएगा, जिस वजह से एंड डिजिट तो जीरो होना तय है। तो कोई भी फैक्टोरियल जो चार फैक्टोरियल से बड़ा है, क्योंकि चार फैक्टोरियल के आखिरी में जीरो इसलिए नहीं है क्योंकि चार और दो तो है पर यहाँ पाँच नहीं था, पर पाँच फैक्टोरियल के बाद हर सीरीज में पाँच आना तय है, और इसका मतलब हर फैक्टोरियल की एंड डिजिट जीरो है। यानी कि ये बात तो तय हो गई कि अगर मैं इनकी अगर बात करूं, इन सभी को मल्टीप्लाई करूं, तो इसकी लास्ट डिजिट जीरो, इसकी लास्ट डिजिट जीरो, इसकी लास्ट डिजिट जीरो, और zero into zero into zero zero, तो इसका ikai ank जीरो हो जाएगा। अगर प्लस कर दूं तो इसकी last digit zero, last digit zero होगी, इसकी भी लास्ट जीरो, इसकी भी लास्ट जीरो, और zero plus zero plus zero ikai ank जीरो आ जाएगा। इसकी लास्ट डिजिट जीरो, इसकी लास्ट डिजिट जीरो, इसकी लास्ट डिजिट जीरो, और zero minus zero minus zero ikai ank जीरो ही आ जाएगा। इतनी बात क्लियर होगी। अब बड़े से बड़े क्वेश्चन आप करने लग गए। अब आपके ये दो क्वेश्चन रह गए जहां पे आप अटक सकते हो, एक ये वाला और एक आपका ये वाला। अब होता क्या है मेरे भाई, इस क्वेश्चन में आप अटकते हो, बट आपको एक चीज रटवाई जाती है कि हमेशा क्वेश्चन में अटकोगी नहीं, हमेशा पावर को चार से डिवाइड करके देख लेना। बच्चा ये सोचता है चार से डिवाइड ही क्यों करना। देखिए चार से डिवाइड करने का लॉजिक बच्चों इतना सा होता है, कोई भी ले लो आप, चाहे दो की सीरीज ले लो, दो की एक, दो की दो, दो की तीन, दो की चार, चाहे आप तीन की अपने पास लिख कर देख लेना, ठीक है। आपको इतना टाइम तो है नहीं कि मैं पूरी बेसिक से पढ़ाऊँ, ठीक है, ऐसे बेसिक से तो फिर तो आ, अभी आपका एग्जाम आ रहा है, नहीं तो आप कोई भी सीरीज लेकर देख लेना। जब आप पूरी सीरीज देखोगे तो आप जब देखोगे, जैसे मैं एक, एक सीरीज तो चलो लिखवाई दूँ, छः सात आठ, ठीक है, इसी तरह से तीन की सीरीज ले लेना। तो आप क्या देखोगे, दो की पावर एक दो होता है, दो की पावर दो चार, इसे जीरो दो जीरो चार लिख के चलिए, ये आठ, ये सोलह, ये बत्तीस, ये चौंसठ, ये एक सौ अट्ठाईस और ये टू फिफ्टी सिक्स। अब मेन चीज़ जो आप देख रहे होंगे तो आप एक चीज़ देखोगे, और वो चीज़ क्या है, देखिए इसका ikai ank दो था, इसका चार, इसका आठ, इसका छः। अब जैसी एक दो तीन चार, चार पेयर खत्म होते ही ये दो फिर से पीछे आ गया, ये चार फिर से पीछे आ गया, ये आठ फिर से यहाँ पीछे आ गया, और ये छः फिर से यहाँ पीछे आ गया। और ऐसा है सिर्फ दो के साथ नहीं है, ऐसा तीन के साथ भी होता है, चार के, पाँच के, छः के। हर एक नंबर चार, जैसे हर एक नंबर को चार बार मल्टीप्लाई किया जाए, पहले छः की पावर एक, छः की दो, छः की तीन, छः की चार, चार के बाद सीधा छः की पाँच और छः की एक की जो ikai ank है, जो लास्ट वाली वैल्यू है वो सेम होती है। चाहे आप किसी की भी करके देख लीजिए, जो भी आपका दिल हो, चाहे आप तीन की पावर में देख लीजिए, तीन की एक, तीन की दो, तीन की तीन, तीन की चार, तीन की पाँच और तीन की छः तक ही ले लेते हैं, ठीक है। तीन की एक तीन होता है, जीरो तीन, जीरो नौ, सत्ताईस, इक्यासी, टू फोर थ्री और हमारा सेवन ट्वेंटी नाइन। अब आप क्या देखोगे मेरे भाई, देखिए थ्री नाइन सेवन वन, हमें सिर्फ ikai ank से मतलब है, हमें ये नहीं मतलब ये नौ आ रहा है या ये सत्ताईस, हमें तो सिर्फ इसके पीछे वाले डिजिट से मतलब है। अब चार पावर के बाद जैसे ही आगे चलेंगे तो ये तीन फिर से यहाँ रिपीट हो गया और ये नौ फिर से यहाँ रिपीट हो गया, और जैसे ही आगे बढ़ोगे तो तीन की पावर सात जो भी होगा उसका लास्ट डिजिट सेवन और उससे आगे अगले नंबर का लास्ट डिजिट एक। तो आपने ये देखा कि चार पेयर के बाद फिर से वही सीक्वेंस रिपीट हो रहा होता है। तो हमारा क्या काम क्या बनता है कि डायरेक्ट दो की पावर सात मुझे नहीं पता क्या होता है, तो मैं ये देख सकता हूं कि दो की पावर सात तो मुझे मतलब नहीं है, मैं इसे चार से डिवाइड इसलिए करता हूं कि चार एक सिंगल चार पेयर, भाई सात में कितने कितने पेयर हैं चार चार के, एक पेयर चार एकम चार खत्म हो गया, तो शेष बची तीन पावर। तो ये दो की पावर तीन का मतलब क्या है, अगले पेयर में तीसरे नंबर पर जो ikai ank आएगा। अब अगले पेयर में यहां के बाद अगले पेयर में एक दो तीन, तीसरे नंबर पर आठ आ रहा है ikai ank, और पहले पेयर में भी एक दो तीसरे नंबर पे आठ था, तो क्यों ना पहले वाले पेयर और दूसरे वाले पेयर में तीसरे नंबर पर ikai ank सेम है, तो मैंने भाई दो की बार तीन क्या होता है जीरो आठ, तो मुझे पता है पहले वाले पेयर के हिसाब से तीसरे नंबर पे आठ आएगा, तो दो की पावर सात का ikai ank भी आठ आएगा, इसीलिए हम उसे ना चार से डिवाइड कर लेते हैं। पर सबसे मेन मुद्दा आता है कि सर अगर पावर पूरी तरह चार से डिवाइड हो गई तो बच्चा सोचता है कि भाई टू की पावर जीरो हो जाएगी और मतलब शेष कुछ नहीं बचा तो एक आ जाएगा, ऐसा नहीं होता। दो की पावर चार छः ikai ank है और दो की पावर आठ का भी छः, अगर पावर चार से डिवाइड हो रही है इसका मतलब डायरेक्ट इसकी पावर चार ही बन जाएगी नंबर की। अगर आठ चार से डिवाइड है तो दो की पावर जीरो ना बन के दो की पावर चार पे जो नंबर होगा ना, ये कहना चाहता है ये पूरी सीरीज का चौथवा नंबर है, पूरी सीरीज का चौथे स्थान पर आने वाला नंबर है। इसी तरह से आप कोई भी क्वेश्चन अब कर सकते हो। जैसे आपने एक क्वेश्चन देखा, इससे पहले एक छोटा सा नंबर देख लेते हैं, ऐसे वन नाइन नाइन की पावर मैंने लिख दी मैंने भाई ट्वेंटी फाइव। अब आप कहोगे ikai ank क्या होगा, तो आप इस पावर को चार से डिवाइड करोगे, चार से डिवाइड करा फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर, शेष आया एक, यानी कि ये ना ट्वेंटी फोर तक तो चार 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 के पेयर चल गए अगली सीरीज के पहले नंबर पर। तो आप डायरेक्ट क्या करोगे, ज्यादा अंदर गहराई से ना घुस के जो भी ये नंबर है इसके लास्ट डिजिट को पकड़ोगे हमेशा, क्योंकि मुझे ikai ank से मतलब है। पावर को चार से डिवाइड करी, शेष कितना बचा एक, वही इसकी पावर बना दीजिए, नौ की पावर एक नौ, यही मेरा आंसर ikai ank हो जाएगा। इसी तरह से आप इस नंबर को देखोगे, इस नंबर से पहले एक छोटा सा नंबर और ले लीजिए, फोर नाइन थ्री टू की power seven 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 nine four three three. मैं पूछूं कि इसका ikai ank बताइए। अब आप कहोगे गुरुजी इस पूरे नंबर को चार से डिवाइड करूं, नहीं, अगर आपको डिविजिबिलिटी रूल पढ़ा होगा तो चार का रूल क्या कहता है, कोई भी नंबर चार से डिवाइड है अगर उसके लास्ट के टू डिजिट चार से डिवाइड होंगे।
यानी कि अगर इसके ये दोनों नंबर चार से डिवाइड हैं, ये वाले दो, तो ये नंबर पूरी तरह चार से डिवाइड है। फोर एट जा थर्टी टू, ये चार से डिवाइड नहीं है, एक शेष बच रहा है, तो यही इस दो की पावर एक बन जाएगी। भाई इस इस ikai ank की पावर कितनी बन गई, जो शेष बच रहा है, दो की पावर एक दो, यही हमारा unit digit ikai ank आ गया। <clears throat> अच्छा, अगर गलती से ये होता है एक क्वेश्चन और फोर नाइन सेवन थ्री टू की power eight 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 nine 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 three two, three two तो पूरी तरह फोर से डिवाइड है, यानी ये पूरी, ये जो नंबर है पूरी तरह फोर से डिवाइड है। अगर ये नंबर पूरी तरह फोर से डिवाइड है तो टू की पावर, या इससे पहले एक छोटा सा क्वेश्चन ये लो, वन नाइन नाइन टू की पावर सोलह, आपने सोलह को चार से डिवाइड करा, अगर सोलह चार से पूरी तरह डिवाइड है तो इस दो की पावर यही चार बन जाएगा जिससे हम डिवाइड करें, दो की पावर चार सोलह और ये छः हमारा ikai ank आ जाएगा। यही सेम केस यहाँ होगा, थर्टी टू चार से डिवाइड तो पूरा नंबर भी चार से डिवाइड, पूरा नंबर चार से डिवाइड तो दो की पावर चार, दो की पावर चार सोलह, यानी छः ही हमारा ikai ank हो गया है। यानी अगर नंबर पूरी तरह चार से डिवाइड है तो इसकी पावर चार ही बन जाती है। <clears throat> अब अगर मैं यहाँ पर आया तो आप क्या करोगे, 99 को आप चार से डिवाइड करोगे तो शेष क्या बचेगा, तीन, ये तीन दो की पावर तीन बन जाएगा, मल्टीप्लाई, इसे चार से डिवाइड करो, फोर एट जा थर्टी टू, शेष आया एक, वो तीन की पावर एक बन जाएगा, दो की पावर तीन आठ, यहाँ पे तीन आ गया, आठ तीन चौबीस, ये चौबीस का जो ये चार है लास्ट डिजिट, यही हमारे ikai ank आंसर हो जाएगा। अब मैं इस क्वेश्चन पर आया, अब यहाँ पर आपके साथ दिक्कत बनेगी, आप सोचोगे सर ये कैसे डिवाइड हो पाएगा। तो अभी थोड़ी देर पहले अगर मैंने आपको फैक्टोरियल वाला केस समझाया था तो आपके दिमाग में चीज़ें बैठ गई होंगी। देखिए मैं फिर से ले चलता हूँ। देखिए कोई भी नंबर आपसे मैं पूछूं सेवन मल्टीप्लाई नाइन क्या इलेवन से डिवाइड, आप कहोगे नहीं। मैंने कहा तेरह मल्टीप्लाई दो इलेवन से डिवाइड है, आप कहोगे गुरुजी नहीं। मैं कहूँगा क्यों, क्योंकि इन दोनों के मल्टीप्लाई में ग्यारह है ही नहीं ना इन दोनों के मल्टीप्लाई में। पर हाँ अगर मैं एक ऐसा नंबर बनाता हूँ जो इन तीनों, ऐसा नंबर जिसके अंदर ग्यारह का भी रोल है, तो इन तीनों का मल्टीप्लाई ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा, समझ रहे हो। तो कोई भी नंबर ग्यारह से डिवाइड है, जैसे मैंने कहा टू इंटू थ्री ग्यारह से डिवाइड है, आप कहोगे नहीं, पर हाँ अगर मैं ग्यारह की मल्टीप्लाई और कर दूँ तो two into three six eleven जा सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सिक्सटी सिक्स को बनाते वक्त ग्यारह का यूज़ करा है। तो अगर कोई भी नंबर, जैसे अगर मैं पूछूँ इन सभी में से कौन कौन सा नंबर चार से डिवाइड है, तो चार से हर वो नंबर डिवाइड है जिसे बनाते वक्त चार का यूज़ करा गया है। तो चार फैक्टोरियल का मतलब क्या है, चार तीन दो एक, यानी इन सभी को मल्टीप्लाई करके चौबीस आएगा, वो एक अलग बात है, बट चौबीस बनने से पहले चार का इस्तेमाल किया गया था। पांच फैक्टोरियल में घटते समय एक समय आएगा जब चार आएगा, तो चार का इस्तेमाल यहाँ भी होगा। छः फैक्टोरियल में भी चार का इस्तेमाल है। एट एट्टी नाइन फैक्टोरियल को भी घटते घटते कभी ना कभी तो चार यहाँ पे भी आएगा, भाई एक से पहले तो आ ही जाएगा। यानी तीन फैक्टोरियल के बाद सभी फैक्टोरियल चार का यूज करके बने हैं, यानी सभी चार से डिवाइड होते हैं। और अगर सभी फैक्टोरियल चार से डिवाइड हैं अगर सभी फैक्टोरियल चार से डिवाइड हैं तो ये पूरा नंबर अगर चार से डिवाइड है तो इस नाइन की पावर इस समय चार ही हो जाएगी। मल्टीप्लाई, यहाँ पे भी नाइन लिख रखा है, इसको टू लिख लेते हैं जिससे आपको ये ना लगे, दोनों तरफ ये लिख रखा है। ये पूरी पावर भी इस समय चार से डिवाइड होगी क्योंकि तीन फैक्टोरियल के बाद सभी फैक्टोरियल चार से डिवाइड होते हैं। अगर ये चार से डिवाइड है तो इस समय दो की पावर फोर हो जाएगी। नाइन की पावर फोर के लिए आप क्या करोगे, नाइन को आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए चार बार, nine nine eighty one, one into nine nine, nine nine eighty one, यानी वन आ जाएगा। वन इंटू टू की पावर फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन से नहीं छः से मतलब छः कम छः, और छः ही हमारा आंसर हो जाएगा और यही हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह का एक क्वेश्चन आपको मैं देता हूँ, nine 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 nine, अभी नहीं दे रहा, ये करके दिखाऊंगा। Seven three nine nine factorial multiply eight seven five seven six six eight nine factorial. इसका आंसर अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में अभी कभी। और मेरे भाई एक बात और,
आगे बढ़ने से पहले गाइस, इस मंगलवार रात नौ बजे इंडिया के सबसे फेमस टीचर आ रहे हैं, तो मिलना ना भूले। साथ ही साथ हमारी toptak ऐप पर Maths ka Baap live batch start हो चुका है, तो जाके जुड़िए। तो।